Hello friends, welcome to our channel. तो फ्रेंड्स, आप जल्दी से इस चैनल के साथ जुड़ जाइए और इस वीडियो में हम 40 क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं जो कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपके पूछे गए हैं यूपीएसआई स्पेशली, ठीक है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको आंसर पता है तो आपको 10 सेकंड का टाइम दिया गया है, आप नीचे लाइव सेशन में आप अपना आंसर दे सकते हैं, ठीक है। और हमने आज हिंदी का चालीस क्वेश्चन डिस्कस किया था, तो हमने सोचा क्यों ना आज आपको जो है Mulvidhi plus constitution plus GK से भी आ, आपके क्वेश्चन करा दिए जाएं। तो फर्स्ट क्वेश्चन अभी आपके स्क्रीन पर है। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि अब आपके Mulvidhi प्लस संविधान प्लस GK के कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कुल 24, जो कि लॉ प्लस कॉन्स्टिट्यूशन से आपके लगभग 24 क्वेश्चन होते हैं और जो आपका जनरल अवेयरनेस होता है उससे लगभग 16 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, यानी कि टोटल 40 क्वेश्चन। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। और फर्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स अभी आपके स्क्रीन पर है, बताइए अगर आपको पता है तो। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो सबसे पहले आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, फिर हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स अभी आप देख सकते हैं 41 कि विंस्टन चर्चिल द्वारा घोषित कौन सा घोषणा पत्र भारत पर लागू नहीं किया गया था, बताइए। मोस्ट इम्पोर्टेंट, ये आपका 2017 में क्वेश्चन पूछा जा चुका है सेकेंड पाली में। अटलांटिक घोषणा पत्र, वर्ण का गोल्डन घोषणा पत्र, ब्रेस्ट घोषणा पत्र या फिर पोंगन घोषणा पत्र। बताइए फ्रेंड्स कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। विंस्टन चर्चिल द्वारा घोषित ऐसा कौन सा घोषणा पत्र है जो कि भारत पर लागू नहीं किया गया था? तो आप सिंपली कह सकते हो अटलांटिक घोषणा पत्र, यानी कि ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट अभी आपके स्क्रीन पर क्वेश्चन है, बताइए फ्रेंड्स, जो कि GK से रिलेटेड। प्राचीन समुद्री बंदरगाह मुजिरिस किस भारतीय राज्य में स्थित था, बताइए। केरल, गुजरात, कर्नाटक या फिर तमिलनाडु। तो आप देख रहे हो फ्रेंड्स GK से रिलेटेड आपके कैसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। और आप आजकल तो मतलब बहुत ज़्यादा कंपटीशन है, ठीक है, तो अपनी तैयारी भी आपको बहुत ही अच्छे से करनी होगी। आपको जितने भी पेपर हैं सॉल्व पेपर, ठीक है, आपको सारे पेपर पहले सॉल्व आउट करने होंगे ताकि जो आपकी प्रैक्टिस है वो सबसे बेटर हो सके। तो बताइए पहले इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। तो देखो, प्राचीन समुद्री बंदरगाह मुजरिस किस भारतीय राज्य में स्थित है, तो वो है केरल में, यानी कि ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए फ्रेंड्स, क्वेश्चन क्या है अभी आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि शाकीय विज्ञान किसके उत्पादन और विपणन से संबंधित है, फूल, चकोतरा फल, अंगूर या फिर सब्जियां। बताइए फ्रेंड्स कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। शाकीय विज्ञान किसके उत्पादन और विपणन से संबंधित है, बताइए कौन सा इसमें से करेक्ट आंसर हो जाएगा। थोड़ा टफ लग रहा होगा आपको, लेकिन क्वेश्चन आपके ऐसे ही पूछे जाते हैं। तो बताइए फ्रेंड्स कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो 43 का जो आपका क्वेश्चन नंबर जो है डी, करेक्ट हो जाएगा। जी हाँ फ्रेंड, जो शाकीय विज्ञान है वो आपको पता होना चाहिए सब्जियों से रिलेटेड है, ठीक है। नेक्स्ट, जो कि आपको 44 आपको मतलब हर पेपर में ये क्वेश्चन मिलता है, एक संकेत पूछा जाता है, ठीक है। हमने प्रीवियस वीडियो में जो एक बस डिपो था उसका दिया गया था संकेत, और इसमें आप आपको बताना है इस यातायात का संकेत क्या है। जो आपका ये यातायात दे दिया गया है इसका संकेत क्या है। ऑप्शन भी आपको मिलेगा, यहाँ देख सकते हैं। सड़क नीचे जाती है, आगे सपाट रास्ता है, आगे अवरोध है, या फिर आगे शंकरा शंकरा पुल है। ये आप देख लो। अब बताओ फ्रेंड्स, अच्छे से देख लीजिए। अब बताइए इसका अर्थ क्या होगा ऑप्शन के हिसाब से, बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। 44, तो उसका जो आ, उस चिन्ह का अर्थ होता है सड़क नीचे जाती है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 45, बताइए फ्रेंड्स, किसी भी विषय पर समान मतदान होने पर संसद के किसी भी सदन के स्पीकर द्वारा मत डालने को डॉट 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 क्या कहा जाता है? बताइए। विशेषाधिकार मत, विशेषाधिकार प्रस्ताव, मतदान करना या फिर अधिमत। बताइए फ्रेंड्स क्या कहा जाता है, ये आपको जनरली भी पता होनी चाहिए। 45 का क्या आंसर हो जाएगा? तो देखो फ्रेंड्स, किसी भी विषय पर सम, आ, समान मतदान होने पर संसद की किसी भी सदन के स्पीकर द्वारा मत डालने को विशेषाधिकार मत कहा जाता है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 46 बताइए फ्रेंड्स कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। इनमें से कौन सा प्रत्यक्ष विदेशी निवेश यानी कि एफडीआई के लिए आर्थिक सहयोग तथा विकास संगठन आईओसीडी द्वारा लक्षित लोकप्रिय उद्योग नहीं है? बताइए। रियल एस्टेट, रसायन और प्लास्टिक विनिर्माण, दूरसंचार या फिर व्यापार सेवाएं। कौन सा आपको क्या लग रहा है, कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा? 46। तो देखिए फ्रेंड्स, इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number A, real estate, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, भूमध्य सागरी वन्य झाड़ियों जो झाड़ियाँ किस जलवायु क्षेत्र में है? बताइए फ्रेंड्स, ये तो आपको पता होनी चाहिए। गर्म शीतोष्ण क्षेत्र, भूमध्यवर्ती क्षेत्र, ठंडे शीतोष्ण शीतोष्ण क्षेत्र और गर्म क्षेत्र। कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा? भूमध्य सागरी वन झाड़ियों में किस जलवायु के क्षेत्र में है? क्वेश्चन नंबर 47 का आंसर बताइए, कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा? तो फ्रेंड्स देखो, इसका भी जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, गर्म शीतोष्ण क्षेत्र, ठीक है। जो भूमध्य सागरी वन्य झाड़ियों में जो है जलवायु क्षेत्र में है गर्म शीतोष्ण क्षेत्र। नेक्स्ट जो कि अभी आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन आप देख सकते हैं। क्वेश्चन क्या है कि इंदिरा साहनी निर्णय के रूप में बहुचर्चित जनहित याचिका मामले को ऐतिहासिक माना गया, माना जाता है dot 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 P I L. तो बताइए फ्रेंड्स, आपको चार ऑप्शन दे दिए, इनमें चालीस हज़ार से अधिक अभियोगाधीन कैदियों की रिहाई का मार्ग प्रशस्त है। ठीक है, सरकार ने माना कि अंतर्राष्ट्रीय संगठनों द्वारा निर्धारित मानदंडों पर अमल किया जाना ही चाहिए ताकि कैदियों के बुनियादी मानव और अधिकारों की पवित्रता का सम्मान किया जा सके। अदालतों ने सरकारी नौकरियों में पिछड़े वर्गों के लिए आरक्षण, औचित्य और ज़रूरत को स्वीकार किया है। इसमें सरकार को देश के पर्यावरण एवं सुधार लाने की दिशा में काम करने का निर्देश दिया जाए। तो क्या करेक्ट आंसर हो जाएगा? इंदिरा साहनी निर्णय के रूप में बहुचर्चित जनहित याचिका मामले को ऐतिहासिक माना जाता है। बताइए फ्रेंड्स, हमने चारों ऑप्शन आपको दे दिए हैं, कौन सा आपको करेक्ट लग रहा है? फोर्टी एट। तो देखो फ्रेंड्स, इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी, जो है ऐतिहासिक क्या माना जाता है? तो अदालतों ने सरकारी नौकरियों के पिछड़े वर्गों के लिए आरक्षण औचित्य और ज़रूरत को स्वीकार किया है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन बताइए फ्रेंड्स, निम्नलिखित संकेतकों संकेतकों में से कौन सा पूर्वानुमान नहीं बल्कि केवल लंबी अवधि के रुझान की पुष्टि करता है? बताइए। परिवेष्टन सूचक, संशोधित अनुमान सूचक, संपाति सूचक या फिर प्रमुख सूचक, कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा? फोर्टी नाइन का आंसर आपको बताना है, बताइए फ्रेंड्स। तो देखिए जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, परिवेष्टन सूचक, जो कि निम्नलिखित संकेतकों में से ये पूर्वानुमान नहीं है बल्कि ये केवल लंबी अवधि रुझान की पुष्टि करता है, ये जो आपका सूचक है। ठीक है, तो ये आपको पता होनी चाहिए और जो ये सारे हैं ये जो है करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्टी बताइए फ्रेंड्स, तीस नवंबर दो हज़ार सत्रह को भारत के नौसेना की प्रमुख थे, कौन थे? देवेंद्र कुमार जोशी, सुनील लांबा, दलबीर सिंह या फिर राबिन कुमार। ये आपके करंट अफेयर्स से क्वेश्चन पूछा गया है, अगर आपको पता है तो आप बता सकते हैं या, या आप स्किप भी कर सकते हैं। तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number B, Sunil Lamba. Next question number fifty one बताइए फ्रेंड्स, कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा? क्वेश्चन क्या है, निम्न में से कौन सा व्यक्ति राज्यसभा के सदस्यों के हैं? बताइए। राज्यसभा सदस्य को वही वेतन और अन्य लाभ है जो लोकसभा सदस्य को मिलते हैं। राज्यसभा के सदस्य एकल हस्तांतरणीय मत पद्धति द्वारा विधानसभाओं द्वारा चुने जाते हैं। अब देखिए ऑप्शन दे दिया गया है ए और बी दोनों, केवल बी, केवल ए या फिर ए व बी दोनों में से कोई नहीं। कौन सा करेक्ट आपको लग रहा है बताइए।
इसमें क्या पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा वक्तव्य राज्यसभा के सदस्यों के हैं? तो देखिए फ्रेंड्स, जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, राज्यसभा के सदस्य को वही वेतन और अन्य लाभ दिए जाते हैं जो कि लोकसभा के सदस्य को मिलते हैं। कोई मतलब इन दोनों में कोई भी डिफरेंट नहीं है। तो ये करेक्ट जो आपका ऑप्शन मतलब ये दोनों आपका हो जाएगा, ठीक है। यानी कि राज्यसभा के सदस्य एकल हस्तांतरणीय मत मत पद्धति राज्य, यानी कि ए और बी दोनों आपका करेक्ट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए के साथ हम यहाँ चलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन 52 बताइए फ्रेंड्स, क्वेश्चन क्या है? ऐसा कोई भी सौदा जिसमें संपत्ति एक व्यक्ति के नाम हस्तांतरित की जाती है और भुगतान किसी दूसरे व्यक्ति द्वारा किया जाता है तो वह सौदा डॉट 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 कहलाता है। तो क्या कहलाता है उस सौदे को हम क्या कहते हैं? हवाला, बेनामी लेन देन, काले धन का वैध बनाना या फिर काला धन। बताइए फ्रेंड्स, आप अब आप यहाँ से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपके एग्जाम में कैसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, जो कि जो भी आपका ये क्राइटेरिया है general awareness plus law plus constitution से रिलेटेड। 52 का आंसर बताइए फ्रेंड्स, कौन सा करेक्ट आंसर होगा? तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऐसा कोई भी सौदा जिसमें संपत्ति एक व्यक्ति के नाम हस्तांतरित की जाती है और भुगतान किसी दूसरे व्यक्ति द्वारा किया जाता है तो उसे हम बेनामी लेन देन कहते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर बी यहाँ बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 53, निम्नलिखित में से कौन सी मद संघ सूची का एक हिस्सा है? बताइए फ्रेंड्स, संघ सूची का जो है हिस्सा पूछा गया है। संघ सूची के बारे में तो आपने पढ़ा ही होगा, आप सिंपली बता दीजिए। सामाजिक सुरक्षा और सामाजिक बीमा, जनसंख्या नियंत्रण और परिवार नियोजन, प्रकाश स्तंभ या फिर आर्थिक व सामाजिक योजना, कौन सा आपको करेक्ट लग रहा है? अगर आपको आंसर नहीं पता है तो आप अच्छे से फ्रेंड्स इसे देख लीजिए और आपको और भी तैयारी करने की ज़रूरत है, ठीक है। क्योंकि देखो अगर फॉर्म आउट होता है तो फ्रेंड्स आपको बहुत ही कम टाइम दिया जाएगा, इसीलिए आपको अपनी तैयारी हंड्रेड परसेंट करनी होगी। तो 53 का आंसर बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो देखिए जो संघ सूची का एक हिस्सा है वो है आपका फिफ्टी थ्री का सी, यानी कि प्रकाश स्तंभ, ठीक है। तो ये आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आप यहाँ देखें 54, बताइए फ्रेंड्स, ये आपके भारतीय दंड संहिता से related IPC, Indian penal code से रिलेटेड आपके क्वेश्चन पूछा गया है कि भारतीय दंड संहिता की धारा 415 से 420 तक का संबंध किससे है। अब बताइए फ्रेंड्स, हमने ये डिस्कस किया था, शरारत, आपराधिक विश्वास भंग, धोखाधड़ी या फिर जबरन वसूली। बताइए फ्रेंड्स कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। 54 का आंसर बताना है आपको।
तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नहीं फ्रेंड्स, आपको ये पता होना चाहिए जो आपका 415 और 420 का संबंध किससे है, तो वो है धोखाधड़ी से, यानी कि यहाँ आपका ऑप्शन नंबर सी जो है बिल्कुल करेक्ट होगा, ये आपका बिल्कुल नहीं होगा, ठीक है। तो ये आपको बातें जो है पता होनी चाहिए। नेक्स्ट अभी आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन है, बताइए फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर 55, संघ सरकार ने सरकारी स्वास्थ्य केंद्रों और अस्पतालों में गर्भवती महिलाओं को निःशुल्क स्वास्थ्य जांच प्रदान करने के लिए जून 2016 में क्या शुरू किया था, बताइए। साक्षी नारी योजना, बेटी बचाओ अभियान, बीजू कन्या रत्न योजना या फिर प्रधानमंत्री सुरक्षित मातृत्व अभियान। बताइए फ्रेंड्स कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो देखिए इसका जो सिंपली आप कह सकते हो कि ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट होगा, ठीक है। मातृत्व अभियान जो है 2016 में चलाया गया था, जो भी गर्भवती महिलाएं थी निःशुल्क स्वास्थ्य एंड जांच के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 56 संविधान से रिलेटेड है। संविधान सभा का अंतिम सत्र कब आयोजित किया गया था, बताइए। और फ्रेंड्स ये हमने जब कल जीके मतलब जीके चैलेंज में ये हमने क्वेश्चन डिस्कस किया भी था, ठीक है। तो I hope कि अभी आपको ये पता होगा। संविधान सभा का अंतिम सत्र कब आ, सत्र जो है कब आयोजित किया गया था? 26 जनवरी 1950, 24 जनवरी 1950, 29 जनवरी 1952, 26 जनवरी उन्नीस सौ उनचास। बताइए फ्रेंड्स कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। आपको क्या लग रहा है कि कब जो है अंतिम सत्र आयोजित किया गया था और पूरे भारत पर लागू किया गया था? तो आप सिंपली कह सकते हो ऑप्शन नंबर बी 24 जनवरी 1950 को इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट बताइए फ्रेंड्स, ऐसा माना जाता है कि भूदान आंदोलन, आप यहाँ भूदान आंदोलन तब शुरू हुआ जब विनोबा भावे भूमिहीन हरिजनों का पेश आ रही समस्याओं को संबोधित करने में कौन सा राज्य के गांव में पहुंचे थे। इसमें बोला गया है कि जो आपके विनोबा भावे भूमिहीन हरिजनों का जो पेश आ रही थी, जो समस्या आ रही थी, मतलब उससे संबोधित करने के लिए वो कौन से गांव पहुंचे थे जिस आंदोलन का नाम था भूदान आंदोलन। तो आपको बताना है महाराष्ट्र, गुजरात, तेलंगाना या फिर मध्य प्रदेश। तो आप सिंपली कह सकते हो तेलंगाना, जो कि भूदान आंदोलन से संबंधित है। और जो विनोबा भावे हैं वहाँ गए थे, संबोधित किए थे लोगों की समस्याओं को, जो भी हरिजन थे, जो भी उनकी समस्याएं थी उनको लेकर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर अंठावन बताइए फ्रेंड्स, निम्न में से कौन सा नागरिकों के मौलिक अधिकारों के तहत भारत के संविधान में कहा गया है? बताइए, मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। अभी आपको दो स्टेटमेंट दिए गए हैं, पहले हम इसे पढ़ लेते हैं, उसके बाद से ऑप्शन आपको चूज करना है। पहला स्टेटमेंट, राज्य शैक्षिक संस्थानों को सहायता देने में किसी भी शिक्षण संस्थान के साथ इस आधार पर भेदभाव नहीं करेगा, यह अल्पसंख्यक प्रबंधन के तहत है, चाहे वो धर्म पर आधारित हो गया हो या फिर भाषा पर। दूसरा स्टेटमेंट क्या है, यदि कोई व्यक्ति भारत की संप्रभुता, एकता और अखंडता को अक्षुण्ण बनाए रखने तथा उसकी रक्षा करने में विफल रहता है तो उसकी स्वतंत्रता के अधिकार को प्रतिबंधित किया जा सकता है। तो इसमें पूछा गया, पहले आप ये देख लो, निम्न में से कौन सा नागरिकों के मौलिक अधिकारों के तहत भारत के संविधान में कहा गया है। तो ये दो स्टेटमेंट दे दिए गए हैं। अब बताइए आपको क्या लग रहा है कौन सा स्टेटमेंट सही है? ऑप्शन ए और बी दोनों, ए और सी, या केवल बी या केवल ए। इसमें तो सी का कहीं ऑप्शन ही नहीं है, है ना, क्योंकि दो ही स्टेटमेंट आपको दिए गए हैं। तो बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर अंठावन का। तो फ्रेंड्स देखो केवल ए ही सही रहेगा, क्योंकि देखो यदि कोई अगर मतलब संप्रदाय एकता और अखंडता को अक्षुण्ण मतलब उसकी स्वतंत्रता पर, पर जो प्रतिबंधित है नहीं किया जा सकता है, तो ये तो गलत हो जाएगा। तो ये आपका ऑप्शन नंबर जो ये स्टेटमेंट है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, अंठावन का आपका डी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, अभी आप देख सकते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन वित्तावश्य मामलों के बारे में दुरुस्त है, बताइए। इसका मतलब है कि इस बैंक नोटों का जारी करना सोने द्वारा समर्थित नहीं है। इसका मतलब है कि बैंक नोटों और सिक्कों को जारी करना सरकारी प्रतिभूतियों द्वारा समर्पित है, समर्थित है। इसका मतलब है कि बैंक नोट और सिक्के सरकारी प्रतिभूतियों और सोने द्वारा समर्थित, इनमें से कोई नहीं। आपको क्या लग रहा है कौन सा वित्ताशय मामलों के बारे में दुरुस्त है? 59 क्या आंसर आपको लग रहा है बताइए फ्रेंड्स। फ्रेंड्स बताइए, हम इस क्वेश्चन को अभी यहाँ स्किप करते हैं, अगर आपको पता है तो आप नीचे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 60 बताइए फ्रेंड्स, केंद्र निम्नलिखित में से कौन सा कर लगाता है, लगाता है, एकत्रित और प्रतिधारित करता है? बताइए। औषधीय निर्माणों पर उत्पाद शुल्क, आयकर और अधिभार, रेलवे या फिर मुद्रा शुल्क। क्या लग रहा है आपको कौन सा करेक्ट आंसर हो गया, हो जाएगा? केंद्र निम्नलिखित में से कौन सा कर लगाता है? तो आप सिंपली कह सकते हो आयकर और अभिभार कर। ठीक है, नेक्स्ट बताइए। फ्लोमिंग शहर कहाँ स्थित है? फ्लोमिंग शहर पूछा गया है कहाँ स्थित है? कक्षरण, लद्दाख, सुंदरवन या फिर नैनीताल। आपको क्या लग रहा है जो फ्लोमिंग शहर है वो कहाँ स्थित है? क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन, तो आप सिंपली कह सकते हैं कि ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट होगा। फ्लोमिंग शहर जो है आपका कच्छ रन में स्थित है। तो फ्रेंड्स अभी आप क्वेश्चन का लेवल देख सकते हैं कि आपके कैसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अभी आपकी स्क्रीन पर है, किस मामले में उच्चतम न्यायालय ने कहा कि जो लोग अनायास ही राज्य की हिरासत में हैं उनके प्रति सरकार का विशेष दायित्व है, वह सुनिश्चित करना पुलिस या जेल अधिकारियों की एक बड़ी जिम्मेदारी है कि उनकी हिरासत में किसी नागरिक को उसके जीवन के अधिकार से वंचित न किया जाए। तो वो आ, किस मामले के उच्चतम न्यायालय ने कहा है, बताया बताइए आप। के एम नानावटी बनाम महाराष्ट्र सरकार, गोकुलनाथ बनाम पंजाब सरकार, नीलावती बेहरा बनाम उड़ीसा सरकार। ये आपके करंट अफेयर से रिलेटेड है, चाहे तो आप इसे स्किप कर सकते हैं और इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, नीलांबती बेहरा बनाम उड़ीसा सरकार। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन अभी आपकी स्क्रीन पर है, बताइए फ्रेंड्स। सिक्सटी थ्री, उपराष्ट्रपति अधिकतम कितनी अवधि तक राष्ट्रपति के रूप में कार्यकाल कर सकता है? बताइए, बहुत ही आ, अच्छा क्वेश्चन है। उपराष्ट्रपति अधिकतम कितनी अवधि तक राष्ट्रपति के रूप में कार्यकाल, मतलब जब राष्ट्रपति ना हो तो जो उपराष्ट्रपति है वो कब तक का कार्य कर सकता है? और आप सिंपली फ्रेंड्स आप बता सकते हो कि छः महीने तक। ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट सिक्सटी फोर क्वेश्चन है आपका। जैसे कि अभी आप देख सकते हैं कि भारत में 2014 में शुरू हुआ डॉट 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 लोगों को हवा की गुणवत्ता के बारे में जानकारी देने वाला एक प्रभावी प्रसार प्रचार साधन है, कौन सा है? वायु गुणवत्ता प्रबंधन तंत्र, राष्ट्रीय वायु गुणवत्ता सूचकांक, राष्ट्रीय परिवेश वायु गुणवत्ता मानक या फिर वायु प्रदूषण प्रबंधन और मॉडलिंग। आपको क्या लग रहा है कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा? चौसठ का बताइए। तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। आप सिंपली देख सकते हो राष्ट्रीय वायु गुणवत्ता सूचकांक जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट अभी आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन है फ्रेंड्स, बताइए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आयकर अधिनियम के तहत एक अत्यधिक वरिष्ठ नागरिक के रूप में अर्हता प्राप्त करने के लिए किसी व्यक्ति की आयु डॉट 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 वर्ष होनी चाहिए, मतलब उसकी आयु कितनी वर्ष होनी चाहिए? सत्तर, पचहत्तर, अस्सी या फिर पचासी? बताइए फ्रेंड्स कौन सा आपको क्या करेक्ट लग रहा है। क्वेश्चन नंबर पैंसठ का आंसर बताइए आपको क्या लग रहा है। तो देखिए फ्रेंड्स इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी, अस्सी वर्ष से ऊपर होनी चाहिए। ठीक है, आयकर अधिनियम के तहत एक अत्यधिक वरिष्ठ नागरिक के रूप में अर्हता प्राप्त करने के लिए किसी भी व्यक्ति की आयु अस्सी वर्ष से ऊपर होनी चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हम अभी देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर 66 बताइए फ्रेंड्स, बैलाडीला छत्तीसगढ़ में एक जगह डॉट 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 के समृद्ध भंडार के लिए जाना जाता है, कौन सा? मैगजीन, कोयला, हेमाटाइट या फिर तांबा? आपको क्या लग रहा है बताइए। क्वेश्चन नंबर 66 का आंसर आपको देना है, बताइए फ्रेंड्स कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो आप सिंपली कह सकते हो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट करेक्ट होगा, हेमाटाइट। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हम जल्दी जल्दी कवर करते हैं फ्रेंड्स, वीडियो और भी लंबा हो रहा है तो आपको बताना है। बताइए, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। निम्नलिखित में से कौन सा भारत के संविधान के बारे में सही है? दो आपको तीन स्टेटमेंट दे दी गई, कौन कौन से? यह दुनिया में किसी भी संप्रभु देश का सबसे लंबा लिखित संविधान है, बिल्कुल सही। संसद संविधान को निरस्त संसद संविधान को निरस्त कर सकती है। तीसरा स्टेटमेंट है, यह संसदीय सर्वोच्चता प्रदान करता है, संवैधानिक सर्वोच्चता नहीं। अब आपको क्या लग रहा है कि भारत के संविधान के बारे में कौन सा स्टेटमेंट सही है? ऑप्शन आप यहाँ नीचे देखो, केवल ए, ए व बी दोनों, ए और सी दोनों, या फिर ए और बी दोनों। आपको क्या लग रहा है फ्रेंड्स बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा? तो आप सिंपली कह सकते हो, फर्स्ट अभी आप स्टेटमेंट देख सकते हैं, ये दुनिया में किसी भी संप्रभु देश का सबसे लंबा, हमें पता है कि भारत का जो संविधान है वो लिखित संविधान है और सबसे सबसे मतलब लंबा, और ये भी कहा जाता है उधार का थैला भी कहा जाता है। तो ये भी कुछ बातें आपको पता होनी चाहिए और ऑप्शन नंबर ए यहाँ आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाता है। ठीक है, नेक्स्ट बताइए फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 68, निम्न में से किसमें विटामिन ई भरपूर मात्रा से पाई जाती है? बताइए। मोस्ट इंपोर्टेंट, सेब, अमरूद, अंगूर या फिर एवोकाडो, कौन सा करेक्ट आंसर होगा? क्वेश्चन नंबर 68, आपको क्या लग रहा है कौन सा करेक्ट आंसर होगा? तो देखो फ्रेंड्स, विटामिन ई की भरपूर मात्रा एवोकाडो में पाई जाती है। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ बिल्कुल करेक्ट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 69, निम्नलिखित में से राष्ट्रपति की कौन सी न्यायिक शक्ति उसकी परिभाषा से मेल नहीं खाती है? पहला, रूपांतरण रूपांतरण संबंधी फुल क्षमादान, दंड विराम, कम सजा देना, दंड निलंबन, सजा को अस्थायी तौर पर टालना, दंड घटाना, सजा कम करना। आपको क्या लग रहा है कि निम्नलिखित में से राष्ट्रपति को कौन सी न्यायिक शक्ति उसकी परिभाषा से मेल नहीं खाती है? बताइए फ्रेंड्स, राष्ट्रपति के बारे में आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बताइए कौन सा करेक्ट होगा। तो आप सिंपली कह सकते हो रूपांतरण जो है पूर्ण क्षमादान जो है इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा और ये परिभाषा जो है राष्ट्रपति के लिए न्यायिक शक्ति के लिए मेल बिल्कुल नहीं खाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सत्तर, बताइए किस वर्ष में नगर निगम के प्रावधानों से युक्त बारहवीं अनुसूची को संविधान में जोड़ा गया है? बताइए कब जोड़ा गया था बारहवीं अनुसूची को? बताइए फ्रेंड्स कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा? उन्नीस सौ नवासी, उन्नीस सौ उन्नीस सौ इक्यावन, उन्नीस सौ पचासी या फिर उन्नीस सौ बानवे, कौन सा आपको लग रहा है कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा? तो आप सिंपली कह सकते हो कि उन्नीस सौ बानवे जो है आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट अभी आपके स्क्रीन पर क्वेश्चन है, बताइए फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन, एक हैकर जिसके इरादे से आपराधिक या दुर्भावनापूर्ण नहीं है उसे डॉट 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 कहा जाता है। क्या कहा जाता है? Back door program programmer, phreaker, white hat, phreaker. आपको क्या लगता है फ्रेंड्स कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा? एक हैकर जिसके इरादे से आपराधिक या दुर्भावनापूर्ण नहीं है उसे क्या कहा जा सकता है? इकहत्तर, तो आप सिंपली कह सकते हो उसे हम बोलते हैं वाइट हैट, ये आपको पता होनी चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट सेवेंटी टू, बताइए फ्रेंड्स क्वेश्चन क्या है। अभी आप यहाँ देख सकते हो कि एक लाख से ज़्यादा की जनसंख्या लेकिन दस लाख से कम जनसंख्या के शहर का प्रशासन करने वाली शहरी स्थानीय निकाय कौन सी है? ग्राम पंचायत, नगर पालिका, महानगर पालिका या फिर नगर पंचायत। आपको क्या लग रहा है कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर बहत्तर, बताइए फ्रेंड्स। तो आप सिंपली कह सकते हो कि महा महानगर पालिका जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा, option number C. Next question number आप देख सकते हैं तिहत्तर, बताइए निम्न में से कौन सी shortcut window Windows task manager खोलने के लिए इस्तेमाल किया जाता है? बताइए फ्रेंड्स, ये आपके कंप्यूटर से रिलेटेड भी क्वेश्चन दे दिया गया है और पूछा गया है जब हम विंडोज मतलब जो आपका विंडो होता है, ठीक है, टास्क का मैनेजर को खोलने के लिए हम कौन से की का प्रयोग करते हैं? पहला तो control plus alt plus delete, फिर आपका आल्ट प्लस एंटर, फिर आपका control plus shift plus E S C, फिर control plus shift plus tab. कौन कौन सा करेक्ट आंसर होगा बताइए फ्रेंड्स? आपका तिहत्तर, तो आप सिंपली कह सकते हो कि ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जब हम विंडो को खोलने का प्रयास करते हैं तो हमें कंप्यूटर का जो की होता है कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस ये जो है दबाना पड़ता है। ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। Next question, question number seventy four, बताइए फ्रेंड्स, भारत की आज़ादी के बाद सिविल सेवा के पहले प्रमुख कौन थे? सिकंदर बख्त, गोविंद नारायण, एन आर पिल्ले या फिर बी आर कृष्णा अय्यर। आपको क्या लग रहा है भारत की आज़ादी के बाद सिविल सेवा के पहले प्रमुख कौन थे? क्वेश्चन नंबर चौहत्तर, तो देखिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C N R Pillai. ठीक है, नेक्स्ट नाम भी थोड़ा अजीब ही है। क्वेश्चन नंबर पचहत्तर, वर्ष 2016 में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, ये आपका जो है करंट अफेयर से रिलेटेड क्वेश्चन है, तो इसका जो करेक्ट आप आ, आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा श्रीलंका। आप इसे स्किप कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर छिहत्तर, भारत में सौर पार्क परियोजना के लिए साझा अवसंरचना के लिए विश्व बैंक के साथ कितनी राशि के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किया गया? ये भी आपका जो है करंट अफेयर से ही रिलेटेड है, तो अगर आपको याद है तो आप बता सकते हैं। 2017 बहुत लंबा टाइम, अभी तो 2018 का याद रखना मुश्किल हो जा रहा है, तो इसे हम सिंपली कह सकते हैं कि 100 मिलियन डॉलर करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सतहत्तर, निम्नलिखित अधिनियमों को सबसे पहले पारित होने, आ, होने से लेकर सबसे बाद में पारित होने वाले कार्यक्रम के अनुसार लगाइए। क्या मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम, सूचना अधिकार अधिनियम, दहेज प्रतिषेध अधिनियम या फिर बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम? कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा बताइए। इसमें दिया गया है सी ए डी बी या फिर ए सी बी डी या फिर सी ए बी डी या फिर ए सी बी डी। सही क्रम पूछा है, बताइए फ्रेंड्स। कालक्रम कौन सा कालक्रम इसमें से करेक्ट होगा? कालक्रम के अनुसार इसमें आपको लगाना है। सतहत्तर का बताइए फ्रेंड्स। तो आप सिंपली कह सकते हो ऑप्शन नंबर ए, सी पहले आपका सी दहेज प्रतिषेध अधिनियम, फिर ए मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम, फिर डी आपका बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम, फिर बी सूचना का अधिकार। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर अठहत्तर बताइए फ्रेंड्स। निदेशक सिद्धांतों में परिवर्तन के लिए एक संवैधानिक संशोधन की आवश्यकता होती है जिसे निम्न द्वारा पारित किया जाना आवश्यक है। तो किसके द्वारा? संसद के दोनों सदन, लोकसभा, राज्यसभा, या फिर संसद के उपस्थित दो तिहाई सदस्यों का अनुमोदन और मतदाता। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट है? केवल बी, ए व बी दोनों, ए और बी दोनों में से कोई नहीं, या फिर केवल ए। आपको क्या लग रहा है कि निदेशक सिद्धांतों में परिवर्तन के लिए एक संवैधानिक संशोधन की आवश्यकता होती है, तो वो कौन सी होती है? आपको दो स्टेटमेंट दे दिए गए हैं, बताइए कौन सा इसमें से करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो आप सिंपली कह सकते हो कि इसका ऑप्शन बी सही है, यानी कि ए व बी दोनों बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। नेक्स्ट, दृष्टि वैषम्य को किस लेंस के प्रयोग से दूर किया जाता है? बताइए। दृष्टि वैषम्य को किस लेंस के प्रयोग से दूर किया जाता है? उभयावतल लेंस, बेलनाकार लेंस, उत्तल लेंस या फिर अवतल लेंस। कौन सा करेक्ट आंसर होगा? तो आप सिंपली कह सकते हो बेलनाकार लेंस, ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट, यदि किसी नागरिक के सूचना अधिकार अधिनियम के तहत अपील और दूसरी अपील के उपाय समाप्त हो गए हैं तो वह संविधान के अनुच्छेद अनुच्छेद डॉट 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 के अधीन उच्चतम न्यायालय में जा सकता है। किस आर्टिकल के थ्रू वो अब उच्चतम न्यायालय में हाई कोर्ट में जा सकता है, आपको बताना है। आर्टिकल 224, आर्टिकल 32, आर्टिकल 74 या फिर आर्टिकल 336, कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा बताइए फ्रेंड्स। तो आपको पता होना चाहिए आर्टिकल 32 के अकॉर्डिंग इसके अनुसार वो उच्चतम न्यायालय में जा सकता है। ठीक है, तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फ्रेंड्स। अभी आप देख रहे होंगे कि आपके मूल विधि प्लस जीके प्लस संविधान से रिलेटेड कुल 40 क्वेश्चन पूछे गए थे। आई होप कि आपको ये क्वेश्चन आ रहे होंगे फ्रेंड्स, और इसी लेवल से आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। हो सकता है कि इस बारी और भी टफ हो जाए, तो इसीलिए आपको अपनी पूरी मेहनत करनी होगी। बस आज के लिए इतना ही। वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, और जो भी आपके फ्रेंड्स मित्र हैं उनको भी इसी टाइम जोड़ सकते हैं इस चैनल के साथ, क्योंकि आपको डेली जीके चैलेंज में हम आपको इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपकी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए हेल्पफुल होते हैं। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें। Thanks for watching, take care.